प्रियविद्यार्थियों, आज हम भारत में वैदिक धर्म के पस्चात किस प्रकार जैन इवं बहुद्धर्म का उदाई हुआ, इन कारणों पर चर्चा करेंगे और साथ ही जानना चाहेंगे कि उस समय कैसी परिष्थित्यां थी जिन कारणों से भारत में जैन इवं सिधान्त क्या थे, पहले हम इस बात पर प्रकास दालना चाहेंगे कि कि इन कारणों से भारत में जैन इवं बहुद्धर्म का उदाई हुआ, शरौपर्थम आपको यो समाईना जरूरी है कि जैन इवं बहुद्धर्म का जब भारत में उदाई हुआ, उस से पहले समकून भारत में वैदिक धर्म प्रचलित था और वैदिक धर्म वही धर्म जो रिग वैदिक काल से भारत में प्रचलित रहा है सबसे पहले आपको थोड़ा रिग वैदिक धर्म की कुछ विश्यस्ताइं पता दो रिग वैदिक जो धर्म था जिसे हम वैदिक धर्म भी कहते हैं वो एक प्रकार से सरल और आडमबर हीन था उसमें कोई बहुत जादा करमकाण नहीं थे और नहीं बहुत जादा आडमबर थे नहीं उस समय बहुत अधिक पुरुईत की आउश्कता पड़ती थी धर्मिक करमकाणों के लिए तो इस दिश्ट से जो वैदिक धर्म था रिग वैदिक काल में जो धर्म था वो अपने आप में एक सरल और आडमबर युक्त आडमबर मुक्त जिसमें आडमबर नहीं था आडमबर मुक्त धर्म था परन्तु धीरेदरे क्यावा की इस वैदे की धर्म में अनेक प्रकार की जड्लताएं, कर्मकांड और कई त्रों की इस प्रकार की बुराईयां व्याप्त होगे। ग्रसित पाने लगा और वह इंकर्मकार्णों की जड्लतागे कारण इसके प्रकी उदासीन होने लगा। जड्लता जिसे मैंने भी बताया कि पहले वैदिक धर्म एक सिधा, सरल और आडंबर मुक्त धर्म था। परन्तु उस समय इसमें किसी पुरोहित विशेश की आउस्कता नहीं होती थी और नहीं कोई कर्मकार्ण या आडंबर इसमें था। उस समय क्या था कि जो पूजा पद्रत थी कि आप जो बिभिन जो देवताओं की कल्पना या बिभिन देवताओं की जो स्रिजना रचना जो वैदिकाल में हुई उन्हें से सूर्य अगनी मारुत जल वरुन जो इन देवताओं की जो स्रिज रचना हुई इनकी जो एक कल्पना की गई इनकी जो मानेता इस्ताबित हुई तो इन देवताओं के जो पूजन वी थी या जो पूजा पद्रत थी उसमें ऐसा माना जाता था कि अगनी के मात्य से जो भी आहुती इने देवताओं को समर्पित की जाएगी अगने उन देवताओं तक उस आहुती को पहुचा देगी और इसलिए जब भी घर में भोजन बनता था तो सर्व पर्थम उसे अगनी को समर्पित के जाता था और यह माना जाता था कि अगनी जो है जिस देवता के नाम से उस भुजन को उस आहुती को समर्भित क्या गया है अगनी उस देवता तक उस आहुती को पहुंचा देगी और इस तरह एक यग्यका एक सरल सुरूप था कि अगनी में किसी देवता के नाम से आहुती देना और उस देवता को उस आहुती का पहुंचना ऐसा विश्व जो एक पुजा विदी थी, वो विदी जो धिरे-दिरे जटल यग्यों में परिविटत हो गई और उसका प्रिणाम ही हुआ कि जो यग्य और कर्मकांड की बहुलता वैदिक धर में आई तो इसे क्या हुआ कि उत्तर वैदिकाल में आते आते यग्यों का आकार विसाल होता ग ता था, अब काल अंतर में उत्तरवैदी काल तक आते आते यग्यों में जटलता आ गई और यग्यों का अकार विसाल हो गया, अनेक यग्य तो ऐसे थे, जो महिनों और वश्वा वहसंतों चलते थे, इसकारण इन में अत्यधिक धन और और पौसु में आत्यधिक वेहुने लगा और यह यह क्या होगी अत्यंत बेसाध्य हो गए जैसे इस फिरकार के यह क्यों थे वाजपे यग्या राजशुल यग्या अस्वमेद यग्या यह कई लंबे वर्षों तक चलते थे और इसका प्रिणाम क्यावा कि यह क्यों कि जो यह के वीदियां थी उनके निर्मान म मंत्रों का पठन पाठन अनुष्ठान के लिए इतनी चटिल हो गई ही कि इनके लिए विशेश परश्चित पूरोहिद वर की आउसकता होने लगी अब पूरो में यह था कि घरों में जो यह क्यों करने के लिए एक पूरोहिधी प्रयाप्ता था परंद बाद में कई पूर में यह के देव यग्या जो कि एक क्रार से सांग्यती गूप से प्रते ग्रस्त को करने आव सकते परंद धिरे-धिरे इन यह में जो जट्री उटा आई तो वो यह के जो है कई वर्सों तक होने लगी और बड़े प्यमाने पर उनमें कर्मकाणों का विश्तार हो गया यह मे पारण है बहुदेवाद का विकित शुरूप यद्यपी वैदिक धर्म में बहुदेवाद की परंपरा रही है जिसा आपने दिखा होगा कि अगने मारूत सुझ यह प्रत्वी यह तमाम जो हमारे जो प्राकर्दिक सक्तियां हैं जिन से हमें कुछ न कुछ अर्जन होता है उन सबको हम एक प्रता से देवता मानते हैं वाहस्तमें उर्जा प्रतान धन देते हैं थान देते हैं इन को प्राकर्दिक स्कतियों को है अपने आप में इंक को अलग प्रम्प्राथि हम एक सकते हैं कि हम उन प्रक्रतिक सकते हुं की पूजा करने का जो उन प्रक्रतिहों कि अमें सही था गोस्त 49 में क्या आध लिश्ट हो जाएगा इस कारण क्या हुआ कि इन विचारों के कारण इन देवताओं की पुजा बड़ी पैमाने पर ये गुन द्वारा जडिल होती गई पहले जो पुजा एकदम सरल स्वरूप में किजाती थी बहुत ये बात की कारण विभिन देवताओं की पुजा अर्ज क्योंकि जो पुजा विदी थी जो कर्मकारण था जो यग्य थे उनको संपन करने के लिए ब्रहामन वर्ग के आफ्सका होती थी और इसका प्रणाम क्या वाकि वैदिकार में जो ब्रहामनों का जीवन सरड़ सीधा और सरड़ होता था कालंतर में उनके जीवन में भी चट् र्मकारणों के मेधिक आ और ट्शोड रेवार्व में अहिंकार ब्याष्मत हो गया और वों इतने उकाली हो गए औरृत हू से कर dużo जर्मारत से कटें करने लगे कि इसका प्रणाम योःवा कि जो भ्रहामनों की स्रेश्ता थी उसपर बादर आऊचर में इसका प्रणाम यहवा की धिरे धिरे ब्रहावन वर्ग का प्रभुत्व समाद परिस्ताप्ध हुआ तो अन्य जो तीन वर्ग थे तीन वर्ग थे इससे क्या हुए उदासीन होने लिए यही निए वैसेवर्ग की वियपारिक क्रिया कलाबों। अधीन को निए अपने को इस से कमने कर ने कांगी या उसकी आपने मीद्स अरहे किुछाख जाओ शुद्री में किह यहाओ अधीन व्यार्ण में से एक हमारें मीच minadолог को में यह दो किसे रहाइनी कारीetic चाहरे कहने 민व भी 뭉ड़ जे शुछारे को समस्त चतुरवण के पाद सी थे और वहवण जो है इस जटिल होती वर्ण व्यावस्ता से का था रूष्ट था उसा कारण क्या था कि रिग वीर्द में जहां व्यावस्ता कर्म पर आधारित थी धिरे धिरे उत्रवैदिकाल तक आते हैं वह जन्म पर आधारित हो गई रिग व्यावस्ता को कर्म के बजाए जन्म पर आधारित मानदान लगा तो इससे क्या हुआ इसे वर्ण व्यावस्ता में संगर्ष पैदा हो गया और जो वर्ण व्यावस्ता में जटिलता आई कि जन्म के आधार पर जो वर्णों का विनिश्ता होने लगा इससे वर्णों का आपसी संगर्ष और बढ़ा पर इसका प्रणाम यह वा कि हर वर्ण व्यावस्ता से असंतुष्ट रहने लगा इस जन्म द्हें भाधर्म के इदाए के कारण में आर्थी कारणे में थे क्योंकि उससमें जो लोहे का बड़े पैवाने पर प्रियोग होओ व्यापक प्रियोग होओ तो प्राप्त करने के लिए प्रयासरत हो गया जिस कारण जो धन्यादेवर्ग था वो वर्ण व्योस्ता की स्रेश्टर के आदार पर धन के आदार पर समाद में अपनी मानेता इस्तामित करना चाहता था और वो चाहता था कि जो जो धरों में अनावस्यक जटिलता है वो समाद हो इन कारणों से भी जैन एवं बहुधरम की उदाय के लिए मार्ग मिला एक रास्ता ताई हुआ और इसका प्रणाम यह हुआ कि जो आर्थिक युकारण रहे है जिसे आर्थिक संपनता बड़ी इसे नगरों की इस्तापना में बिल्दी हुई एक नगरिय संस्कृत का उदाय हुआ और यह नगरिय संस्कृत जो थी वो धन और समार में प्रतिष्टा के आधार पर अपनी स्रेश्टा इस्तापत करने का प्रयास करने लगा साथी साथ बधिक कारण भी जैन इरुन बधन के उदाय के लिए आवसिक रहे बधिक कारण यह थे कि उस समय जो चत्रुवर्ण में था ब्रामन वर्ग अपने को बधिक द्रिश्ट से उन्नत समझता था और जबकि वैदिकाल में यह थी कि सभी वर्णों के लोगों को सवतंद्र चिंतन की यह में कह सकते हैं सभी वर्णों में सवतंद्र चिंतन की प्रमपरा थी किसी वर्ण का कोई भी विद्वत व्यक्ति अपनी विद्वता के कारण समाज में मयत्पुन अस्तान, स्रेष्ट अस्तान प्राप्त कर सकता था पर उन्त जो धिरे धिरे जो वर्ण व्योस्ता में जड़ता आई उसका प्रिणाम यह हुआ कि ब्रामन वर्ण ही अपने को स्रेश्ट समझने लगा और इस स्रेश्टा के कारण जो अन्य जो वर्ण थे उनमें जो चिंतन पैदा हुआ तो उस चिंतन के आधार पर अन्य लोग होता है वो कर्मकानों से नहीं बल्कि त्याग और तपस्चर्या की आउसकता होती है यह अभी का गया कि मनुष्यों को अपने कर्मों का फल अवश्य भोगना पड़ता है इस प्रकार उपने सुदों ने जो निविर्तिमार्ग और कर्म सिधान्त इस्तापित किया निशित ही निविर्तिमार्ग और कर्म सिधान्त जैन एवं बहुद्धर्म से पहले उपने सुदों ने इवब सिधान्त इस्तापित कर दिया था और यह जो सिधान्त इस्तापित ह हुए और उपने स्वधों में यहां तक कि पशुबली को व्यर्थ बताय गया ऑपने स्वधों कर दया था कि यो पशुत दे जाती हों कि उपनी सदों ने बेदों के प्रमानकेस्तान पर पवित्र आचरण तथा अमूर्त वर्म की आराधना पर जोर दिया और यह करा कि सभी वर्णों को मोख्ष प्राप्त करने का समान अधिकार प्राप्त है और इसके लिए क्या ज्यान की आउस्कत है उपनी सदों ने इस्वष्ट कर दिया कि कोई उच्छ कुल में या कोई उच्छ वर्ण में पहला होकर उच्छ नहीं बनता है बल्कि अपने ज्यान की आधार पर वह स्रेश्टता और उच्छ अस्तान प्राप्त करता है इसलिए उपनी सदों में का आगया कि मनुस्य के भागय का निमान जन्म से नेंबल के कर्म से होता है तो इस तरह उपनी सदों ने जो उच्छ कोडिका चिंतन प्रस्तुत किया इससे भी जैन एवं बाधर्म के उदाय का मार्ग प्रसस्त हुआ इस जैन एवं बाधर्म के उदाय के पीछे एक बड़ा कारण तातकाली जो दार्षनिक हुए उस समय जो महत्पून दार्षनिक हुए उनका भी बड़ा योगदाना है इन दार्षनिकों जो आचारिय थे उस समय बिद्धवत जन थे जो कि इस रगा चिंतन करते हुए शब को समान दिश्टे देख थे उन्होंने जो चिंतन किया उन्होंने जगया जगया जैसे मगद में या अनियर माधर्म पतों में भ्रमन किया और भ्रमन करके अपने सिधा प्रसंदों का प्रचार किया इन अच्ञी पलगवायत वंव्योष्ता ये जग्यों कि आ एक तता कर्म होद का विरोध किया और निविर्ति मारग़ों परärtई 9 इसका प्रणाम यह हुआ कि समाज में एक नया चिंतन आरम हुआ और जो इन आचारियों ने इन दार्ष्णिकों ने लोगों को बताया कि ब्राह्मुनों की सर्वोजता को मानने से इनकार कर दिया और इनकार कर्म और अईन्साकिस दालबर जलात जोर दिया इसका प्रणाम यह हुआ कि तातकालिन प्रिष्ट्थों में समाज में अनेक दार्ष्णिक या हमें कह सतमें अनेक प्रकार की मानने ताय तो दोई जिनमें नास्तिक, संदेवादी, भौतिकवादी, भोगवादी, नियतिवादी कई ऐसे संपरधाय स्ताधित हुए जुसका अंग क्या हुआ? समाज में इक नया चिंतन आरम हुआ. जो यह विभिन प्रकार की जो चिंतन आरम हुआ, उसका प्रणाम क्या हुआ? कि उस समय कई संपरदाई अस्तुतमी आ गई इन में से छे संपरदाई प्रमुख थे जिन में से पूर्ण कश्यप नावक ब्रामन आचार दिनी का गया जो घोर अक्रियावादी था पूर्ण कश्यप का माना था कि चोरी डगयती हत्या जूट आडिपाप नहीं है और दान जब तप सत्य से किसी प्रकार का पूर्ण अप्राप्त नहीं होता है अर्थात कर्मों का कोई फल नहीं होता है यह अपने आप में अक्रियावादी मानी पूछनक जो उस पे इस्तरों जो मैंने अभी बताया कि देगेती हत्या पाप कोई पाप नहीं है और जानता दान जब कोई पूइन नहीं है यह उसका अपना मानना था अब समाज निसकों कितना स्विकार क्या अलग बात है मगली गोशाल जो दूसरे मेहत्रों विद्वान हुए उन्होंने अलग से आज जो नियत के अधीन है उसमें नवल है नप्राक्रम अर्थाक की गोशाल का मानना यह था कि प्रतेग ब्यक्ति या प्रतेग प्राणी अपने भाग्य के अधीन सुक वदुक भोगता है इस तरह मखली गोशाल का था नियत वारी था इसी प्रकार अजित केस कंबलिन जो आच अगनित था वाय उसी शरीड निर्मित है और मृत के बाद कुछ सैश नहीं बसता है अर्धात जो हमारा इस शरीर है जो हम करें पंचततों स्वी जो शरीड बनावा है बाद में मृत के बाद ये उनहीं पंचततों में विलेन हो जाता है इसलिए उमानता था कि प्राप और अजीत केस कमलें थे उनका चिंदम था वो लोकायत परम प्रापर अधारित था लोकायत मींज इसका अर्थ ही होगा कि इस भौदिक जीवन में सुक शुद्वां का जितना व्यों कर सकते हो करो उसके बाद कुछ नहीं बसता है जैसे आपने केबार सुना होगा कि यावत रिणम किर्द्वा घर्दम पीवे एक चारवाग दर्षन का भी एक महत्पूम अंग इसको मानते हैं कि अर्थात इस जन्व में चितना सुक भोगलो भोगलो उसके बाद किसी ने दिखा इस तरह के भी समय विचारत उत्वन हुई हैं और अजीत केस कमलिन इसी तरह एक लो अपने अपने डंग से अपने चिंतन को जो उचित लगा उन्होंने उसको और जन्ता जन्मारस के समख्ष रखा और इस तरह अपनी विचारत का प्रजार करना आरूम किया अब आप यह खुद समझ सकते हैं कि इन विचारों का कितना समाज पर प्रवाव पड़ा क्या प्र जैन इवन बौधर्म के वहीं जो है आगी जाकर सफलता प्राथ कर सके अन्हें जो इस संप्राय रही इनको ज्यादा मानता नहीं मिली यह देपी इन्होंने पनी विचार रखे अपना दर कर रखे अपना प्रचार किया परुंतिर कितने सफल हुई यह आपकी समक्ष इस प जो संजाए बेलठी पुत्त जो गिद्वान हुए उनका कहना यह था कि परलोग है या नहीं कुछ कहानी जा सकता अर्था तो संसाईवादी जैसे ते अनिसाईवादी कोई निसाई नहीं कर बार थे यह बस्तु है भी और नहीं हुए यह है या नहीं किसमावली में वह महावीर स्वामी हुए जो निर्गरंत संप्रदाय था महावीर स्वामी उस निर्गरंत संप्रदाय से ने पैदा हुए और बाद महावीर स्वामी ने क्या क्या जैन धर्म की स्थापना की तो इस तरह आप समझ सकते हैं कि इन सब कारण से क्या हुआ उस काल में जैन धर्म इवं बहुत धर्म का उदाई हुआ तो जैन धर्म का उदाई एक कैसे हुआ और जैन धर्म की उसमय की उदाई होने की परिश्ट्या हुआ जी findings you कि आप से जानतें कि जैन धर्म में ची टीर थंकर परम COPरा थी ध्रम जो प्राचिन धर्म था alles मैं आपको इस प्रस्टम करना चाहूंगा कि मावीर स्वामी तो जैन धर्म की जो तीर्थंकर परंपरा नहीं है उसके 24 स्वें तीर्थंकर हुई है और मावीर स्वामी से पहले जैन धर्म के अनसार उसमें 23 तीर्थंकर और हो चुके थी जिनमें प्रथम तीर्थंकर इसलिए निर घ्रति मत के अन्याई थी कि एक का जो समय था हूँ महामीर स्वामी से लगवड 250 वर्स पूर्ञ चली जो पार्शोनात थे पार्शोनात ने अपने उब्देशों में चार सिद्धाउंत पर विशेश जोड़ दिया अइंसा, सत्य, अस्त्य और परिग्र जो पार्शोनात जो पार्शोनात जो तेस्वें तीर्थनकर जैन्धर्म के हुए उन्होंने मुखतव चार सिद्धाउंत पर विशेश जोड़ दिया अइंसा, सत्य, अस्त्य और परिग्रह आप समस्कते हैं इसमें ब्रह्मचर उसमें नहीं था ब्रह्मचर जो बादमे माहि सांसारिक बंदनों से मुक्त समझते थे या वो सांसारिक बंदनों से मुक्त हो चुके थे अब ऐसे परिशित्व में 250 वर्षबाद माहिमिर स्वामी का निर्ग्रंत संपरदाय में जयन्व हुआ जो कि 24 शहत्त इतंकर थे जहIONधरम के तो महीआश्वमी का ज्ञान में जैसे आपको पता है कि जो वजी संग था उस वजी संग के ज्यांतरीक ब्रकुद के जो राजा थे उनके वर्दमान जो राजा थे वर्दमान के घर होगा और यह सिदार्थ जो राजा थे वजी संक्य जो राजा थी सिधार्थ उनके घर जो है महाविर स्वामी का जन्म हुआ और महाविर स्वामी का बच्वने का नाम कहता गोर्दमान था उनकी मा का नाम तिर्शला था जो कि लिछवी रागा चेटर की बहिन थी चेटर जो समय पेशाली का राजा था और ऐसा एक माना जाता है कि महाविर स्वामी का जड़ जन्म हुआ तो महाविर स्वामी का बिवाव जो है यह सोदा नाम कराज कुमार से हुआ और उनकी पूत्री भी पैदा हुआ जिसे अनेज्जा या प्रियत वर्शना का जाता है को सांसारीकवी सवयों से विरक्त होने लगी वो चिंतन करने लगे और उन्हें राजपार त्याकर समस्त शुकुंगा त्याकर वो तपश्या में लीन हो गए Ça, थिस वर्षकी आव्य में उन्हें जब घृहत क्या कि आपने बड़ी भाई ननी व दन वर्धन के आगया से और विख्ष का जीवनosis अपना लिया फिर मा वर्ध मान की कर्थोर्त पॉर्षでは कि और यहीं कर्थोरित पौश्या कि तो इतने कर्थोर पॉपश्या उनने की कि उनके शरीर के वस्त्र सब गल के सब गल चुके थे अब उनके वो शरीर वस्त्र हीन हो चुका था दिसाय ही उनका वस्त्र थी दिसाय मींज जो आज जो दिसाय हो इसलिए उनको दिगंबर शरूर प्राप्त हुआ उनने जो बारा वर्स हो तब जो कफोर तब किया उसका प्रेणाम हिवा की हूँ, उनकी शरीट पर ग्रीश, मिस, जाड़ा, वर्षा कोई भी वर्षा का कोई प्रभाव नहीं पड़ा, और इस तरह उन्हें समस्त बंदनों को त्यार दिया, अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली, अब वे निर्य ग्रंत कर ली, उन्हें जब अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर ली, तो वे जिन कर आई, जिन अर्थात, जिने अपने इंद्रियों पर विजय प्राप्त हो अंत में वो तेर्वें वर्ष में उन्हों जंबिक ग्राम के निकट जो रुजुपालिका नदी थी उसके तट पर साल ब्रिक्ष के निचे उन्हें कैवल्य प्राप्त हो कैवल्य मीन्स ज्ञान और जब उनके ज्ञान प्राप्त हुआ तब वह पूज निये कहे अरहत्त बने पूज निये महाना जाना रगा और क्योंकि उन्हें अपने इंद्धिनों पर विजयपराप्त के अपने इस अपश्छा काल में जो वीर्था दिखाई इस काल वे महावीर कहलाई और महावीर कहलाई तो जो उन्हें इंदे उपर विजय प्राप्ति हों क्या किलाली जीन किला है और जिन से ही ऑनम क्या कर लाइतप जहन और इस तरह झाल झैजरम से गया है और तक जो इनिर गन्द दर्मीह जो चार स्थान्त थे और तक उसमें उन्हें ब्रह्मचाली और प्रम्परा उसमें जो उनकी उन्हें क्या थे निर्गरन्त के स्थाने पर जैन करने नहीं डहीं और इस तरह जैन धर्म का उधाई हुआ अब जब महावीर स्वामी अब उनका नाम क्या को महावीर क्योंकि उन्होंने तपस्याकाल में बड़ा अपूर्प सोरे का प्रदस्न किया अपूर बीरुता दिखाई अपने इंदियों पर बिजय प्राब्द की वर्सा सीत ग्रीश्म गर्मी इसका उनके सरी पर कोई प्रभ अब जब उनको कैवल्य मने जब उनको ज्यान प्राफ्वा फिर मावीर स्वामी ने तीस वरसों तक बिविन्हास्तान पर भ्रह्न किया उन्हें लोगों को उपदेश दिया जनता के विच गए जनता के बीच सत्य अहिंसा अस्ते ब्रमचर तदा अप्रिग्रह का जो सिद्धानती अस्ते ये इसका उद्धिश था कि बिना किसी नुमत की कोई विष्टो लाईना मसंके कर एक करना और अपरी जडा आवसक्ता से अधिक विष्टों का संवयात मत न करना इस Carry日क मं ने प्रचार किया और इन सिद्धानती की आधार पर उन्होंनी जो ये जैन धर्म के त्री रत्न हों समयक द्रिष्टी समयक आचरण समयक ज्यान तो इस त्रवनी क्या जैन धर्म की स्थापना की और जैन धर्म का प्रचार किया जैन धर्म ने जो इन सिधाउंत पर बल दिया उसका प्रिणाम यहा कि समयक दर्शन जो ये जैन धर्म के त्री रत्न थे समयक दर्शन समयक आजरण तदा पंच महामरत जिमें अहिंसा सत्यवचन अस्तिय ब्रहमचर अपरिग्रह तो इनका उन्हें पालन किया और कालांतर में यही जैन धर्म के मुक्य सिधान बनें बले इनमें कायाकलेस भी एक मुक्याव का अपना अस्तान है साथ इसाथ इनमें जो आत्मवाद है उसको भी हम दूसरे अध्याय में हमें कहीं दूसरी वीडियो में उसके पर वीचर्चा करना चाहेंगी तो आज के लिए हम इतना ही काफी है कि हमें समझें कि भारत में किन कानों से जैन धर्म का उदाई हुआ और साथ साथ जैन धर्म के उदाई की परिशितियां क्या थी